नमस्कार वन इंडिया में आपका स्वागत है मेरा नाम अविनाश है रिदिमान साहा कमाल कर दिया इस बलेबाज ने बहुत मैचों के बाद रिदिमान साहा को मौका मिला बैरोस्टो की जगा डेविड बॉर्डनर ने रिदिमान साहा को खेलने का मौका दिया और सब ही को प्रभावित करने में इन्होंने कसर नहीं छोड़ी रिदिमान साहा ने लाजवाब बलेबाजी करते हुए दिल्ली के बेस्ट गेंदबाजों की जम कर धुनाई की क्या कगी सोरबाडा और क्या एंड्रीक नौर्खिया जो भी रिदिमान साहा के रस्ते में आए पीट कर अपने घर गए महश 45 गेंदो का सामना करते हुए इस बलेबाज ने 87 रणों की पारी खेली हाला कि शतक से जरूर चुक गए लेकिन अपनी इस पारी से हैदराबाद को मजबूत स्थिती में ला दिया आपको बता दे कि रिदिमान साहा की बैटिंग और पारी को देखने के बाद खो सचिन तेंदुलकर ने बड़ी बात कही है सचिन ने ट्वीटर एकाउंट का साहरा लेते हुए कहा रिदिमान साहा की स्मार्ट बैटिंग अपने शॉर्ट्स पर उन्होंने काम किया और लाइन लेंथ को पड़ किया बढ़ियां बलेबाजी की कहीं वो स्लॉग नहीं कर रहे थे गजब की पारी थी और मैंने रिदिमान साहा की स्पारी का खुब लुथ भी उठाया गौडतल भहे की आईपिल के 13 सीजन का 47 मुकाबला दिल्ली कैपिल्स और हैदरबाद के बीच में खेला जा रहा है दिल्ली की टीम ने टॉस जित कर पहले गेंद बाजी करने का फैसला किया हैदरबाद की टीम ने 20 ओबरों में 2 विकेट खोकर 219 रन बनाए दिल्ली को जीत के लिए 220 रनों का टारगेट मिला हैदरबाद की तरफ से इस मैच में कप्तान डेविड वाडनर ने भी धमाल मचाया उन्होंने 34 गेंदों का सामना करते हुए 66 रनों की पारी खेली साथ ही पहले विकेट के लिए साहा के साथ मिल कर 107 रनों की एहम साज़ेदारी की इस ख़बर में बस इतना ही तमाम अपडेट्स के लिए बने रही है वन इंडिया के साथ